नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हारदिक्स वाकत है दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमतकारी पतियों के सेवन की विदी के बारे में बताऊँगा दोस्तों, यदि आप इन पतियों को सिर्फ 11 दिन तक पानी में उबाल कर सेवन कर लेती हैं तो दोस्तों, आपका पूरा सरीर बिलकुल निरोगी बन जाएगा दोस्तों, सो सालों तक आपको हडीयों की कमजोरी और जोडों के दर्ण या हडीयों के किसी भी प्रकार के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों, आपके सरीर में खून से जुड़े रोग दूर हो जाएगे खून का गाड़ा होना, खून की सभाई करेगा, खून को बतला करेगा, खून की गाड़ा होने की समस्या को दूर करेगा, और जब आपकी खून में गंदगी नहीं होगी, तब आपको बुरे कोलोस्टोल की भी कोई समस्या नहीं होगी, यानि ये नुस्का बुरे कोलोस्टो और दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जिस पत्ते की बात करें हैं जिन पत्यों की बात करें हैं वहाँ पतिया हैं बथवे की पतिया दोस्तो बथवे में विटामिन A, Iron, Calcium, Phosphorus और Potassium, Carbohetate, Fiber, vegetar, vitamin C भरपूर मातरा में पाय जाता हैं। जो दोस्तो आपके पूरे सरीर को AD से लेकर चोटी तक के पूरे सरीर को निरोगी बनाने का काम करता है। और दोस्तो डाइबटीज के मरीजों के लिए तो ये और भी कारगर ओस्ती हैं क्योंकि इसमें विटामिन A, B, C, एंटोक्सेंट आईरन भरपूर मातरा में पाये जाता है। ये बलड में इंसुलिन की मातरा को कंटोल करता है। इसलिए बलड सुगर को कंटोल करने में यह बहुत आधिक कारगर है। तबी तो डाइबटीज के मरीजों को बथवा खाने की सलहा दी जाती है। यदि आप अपने पाचन को मजबूत करना चाहते हैं जिससे कि आपको पेट का कोई भी रोग ना हो। तो दोस्तो बथवे में भरपूर मातरा में फाइबर होती हैं और इसमें पानी की भी मातरा बहुत आधिक होती है। इसका सेवन करने से आपका पाचन मजबूत होता है। और जब आपका पाचन मजबूत होंगे तो आपको पेट का कोई भी रोग नहीं होगा। कबज, गैस और एस्टिटी जैसे समझ चाहें आपके सरीर से दूर हो जाएंगी। और दोस्तो हमारी सरीर की कोई भी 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 मारी हो, उसके पीछे कहीं न कहीं कोई भी कान हो पेट से जुड़ा होता है। और जब आपका पेट सही होगा, तो आपका पूरा सरीर ही निरोगी बन जाएगा। दोस्तो बथवा वजनको भी कम करता है क्योंकि इसमें बहुत ही कम मातरा में कलोरी होती है और प्रोटीन की अच्छी मातरा होती है यदि आप बथवे को अपनी डायट में सामिल करते हैं तो इससे आपका पेट भर रहता है और आपका वजन तेजी से कम होता है दोस्तो ये आपके बालों को भी मजबूत करने का काम करता है, बालों से जोड़ी बीमारियों का इलाज करता है, दोस्तो यदि आपको गुर्दे की पत्री की समस्य है, तो इसकी सेवन से आप गुर्दे की पत्री से भी अराम पासकते हैं, क्योंकि बत्वे की उपयोग से अम मोजूत होते हैं जिनसे आपकी आँखों की रोजनी बढ़ती है इसमें विटामिन A भरपूर मातरा में पाये जाता है दोस्तो यदि आपके सरीर में खून की कमी हैं खून में गंदगी हैं या खून को पतला करना चाहते हैं तो दोस्तो ये आपके लिए एक कारगर दावा है क्योंकि इसमें आइरन भरपूर मातरा में होता है जो आपके सरीर में खून की कमी को दूर करता है और यदि आप खून को साफ करना चाहते हैं तब आपने इस बतवे के साथ में 5-6 नीम की पतियों का भी सेवन करना चाहिए इससे आपका खून साफ होगा और जब दोस्तों आपका खून साफ होगा तब आपके चेहरे पर भी नया गलुआ जाएगा आपका चेहरा खिल जाएगा दोस्तों बतवा आपके सरीर की इम्म्यून पावर रोकों से लड़ने की सक्ती को भी बढ़ाने का काम करता है तो देखा दोस्तों कितने सारे फाइ या आपके खेत में आसपास भी खड़ा जरूर होगा बस आपने इसके सेवन की सही विदी जाननी है दोस्तों आपने क्या करना है बतवी की पतिया लेनी है जैसे कि यह हमने ली आपने इनको धोकर साफ कर लेना है जैसे कि यह हमने कर ली अब दोस्तों आपने इनको एक से प्रेड़ ग्लास पानी लियातर वो एक कप ने रह जाए और जब वह पानी उबल उबल कर एक कप रह जाए तो दोश्तों आपने उसका सेवन सुबह खाली बेट करना है और दोश्तों यदि आप 11 दिन तक इसका सेवन करेंगे तब आपके सरीर में चमतकारी बदलाव महसूस होगा आपके चहरे पर नया गलो आ जाएगा खून की कमी दूर हो जाएगी और आपका सरीर निरोगी बनना सुरू हो जाएगा दोश्तों आप इस बथवे की पतियों का साग बना कर भी खासकते हैं और वो बहुत फेश्टी भी लगता है तो दोश्तों देर किस बात की है आप भी आज से ही इन बत्वे की पतियों का प्रियोग सुरू करतीजिए और अपने सरेर को बिलकुल निरोगी बनातीजिए तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वली वडियो की नोटिफकेशन आती रहे धन्यवा दोस्तों